फेक रिव्यूज को लेकर जी बिस्निस की मोहिम रंग लाई है सरकार ने आखिरकार इसे लेकर एक सक्त गाइडलाइन जारी कर दी है और ये गाइडलाइन्स 25 नवंबर से प्रभावी मानी जाएंगी सरकार ने fake reviews को लेकर unfair trade practice इसे करार दिया है और साफ किया है कि कोताई पाई जाने पर कंपनियों पर सक्त कारवाई भी होगी आज हम इसी मुद्धे पर चर्चा करेंगे समझेंगे कि fake review पर लगाम कसने में सरकार की ये कोशिश कितनी कारगर हुई है क्या इसके बाद fake reviews के जाल में ग्राहकों को फसाने का जो पूरा गुरक धंदा चल रहा था उस पर पूरी तरह से रोक लग पाईगी क्या अब e-commerce कंपनिया अपनी marketing strategy में बदलाव करेंगी चर्चा करेंगे बहुत ये खास मुद्धा है जी बिसनिस का भी और जी बिसनिस के दर्शकों का भी क्योंकि हमने और आपने दोनों ने मिलकर इस मुहिम को आगे बढ़ाया था और आज ये अन्जाम तक पहुँची है चर्चा करेंगे बहुत ये खास मेहमानों के साथ लेकिन पहले ये रिपोर्ट बरते ई-कॉमर्स के बाजार के साथ फेक रिव्यूस का मार्केट भी काफी बड़ा हो चुका है फेक रिव्यूस के चक्कर में ग्रहक कई बार दोयम दर्जे के प्रोड़क्ट खरीद लेते हैं और ठगे जाते हैं लेकिन अब फेक रिव्यूस का बुलबुला फूटने वाला है सरकार ने इसे लेकर एक सक्त गाइडलाइन जारी की है जो 25 नमबर से प्रभावी मानी जाएगी इसके तहत रिव्यू में जो लिखा गया है उसमें कोई बदलाब नहीं किया जा सकेगा कोई वेबसाइट या इकॉमर्स पॉर्टल अपनी सुविधा नुसार किसी रेटिंग को दिखा या छपा नहीं सकते अगर पैसे देखकर रिव्यू लिए गए हैं तो उसे जाहिर करना ज़रूरी होगा रिव्यू लिखने वालों की पहचान के साथ उनका KYC के जरिये क्रॉस वेरिफिकेशन ज़रूरी होगा किसी तरह की कोता ही पाए जाने पर कंज्यूमर कमिशन या CCPA को दोशी कमपनी पर सखत अक्शन लेने का अधिकार होगा फिलहाल इसके दाइरे में होटल, रेस्ट्रों, ई-कॉमर्स कमपनिया, रीटेल, टूर और ट्रैवल्स, सिनेमा, भुकिंग और ऑनलाइन अप्स और इनके अलावा जहां रिव्यूस का इस्तिमाल होता है वे सभी कमपनी आएंगी ग्रहकों से लगातार मिल रही शकायतों के बाद जी बिस्निस ने फेक रिव्यूस के खलाफ आवास बुलंद की थी सरकार तक जनता की बाद पहुचाने का काम किया हमारी मुहिम रंग लाई पहले तो उभुभुखता मामलों के मंत्राले ने इस मामले में तीन विशेशग्यों का एक ग्रुप बनाया इसके बाद मंत्राले के अलावा Advertising Standard Council of India याने के ASCII और Federation of Indian Industry याने के CII के प्रतनिधियों को शामिल किया गया इसके बाद सरकार ने e-commerce, websites और portal से जुड़ी कंपनियों में खास तोर से Flipkart और Amazon जैसी दिगज कंपनियों के प्रतनिधियों के साथ बैठक की बैठक में सरकार ने Fake Reviews पर नकेल कसते के लिए उनसे राय मांगी इसके बाद सरकार ने इसे लेकर सख्त गाइडलाइन जारी कर दी है दरसल मुफ्त प्रॉड़क्ट, कमिशन या पैसे देकर Fake Reviews लिखवाए जाते हैं इसका Modus Operandy यह है कि पहले Reviewer प्रॉड़क्ट खरीद कर 5 Star Rating देता है और इसके बाद उसका पैसा वापस हो जाता है दूसरा, Reviewer को किसी प्रॉड़क्ट पर Extra Discount देकर उससे अच्छी रेटिंग ली जाती है असली और नकली रिव्यू की पहचान करने के कुछ तरीके हैं अगर किसी उत्पाद को केवल 5 Star Rating ही मिली है तो ये Red Flag है जादतर रिव्यूज की अगर एक जैसी भाशा है तो सतरक हो जाएं किसी प्रॉड़क्ट को अचानक 5 Star Rating मिलनी शुरू हो जाए तो ऐसे प्रॉड़क्ट की जाँच परताल करना बहतर है ये कुछ ऐसे टिप्स हैं जिससे आप फेक रिव्यूज और असली रिव्यूज में अंतर कर सकते हैं ग्रहकों को माथा पच्ची करने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि सक्त गाइडलाइन्स आ चुकी है ब्योरो रिपोर्ट Z-Media